हेलो गाइस कैसे हो आई होब कि आप सब अच्छे होंगे दोस्तो इस वीडियो में बात करने बालाँ रेडिमी नोट 9 प्रो स्मार्ट पून के बारे में इसकी फुल स्पैसिफिक्शन के बारे में डेटेल में कि इसमें आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिल सकते हैं और 5000 mh की बेंटरी देखने को मिलेगी तो डेफिनेटली दोस्तो इस वीडियो में बात करते हैं रेडिमी नोट 9 प्रो स्मार्ट पून के बारे में क्या कुछ मिलेगा आपको इस पॉन में और दोस्तो ये स्मार्ट पून आपको लेना चाहिए या फर नहीं तो दोस्तो वीड LCD डिस्प्ले पेनल देखने को मिलेगा जी हां दोस्तो इसमां आपको सुपर एमुलेट डिस्प्ले देखने को नहीं मिलने वाला ये एकदम कनफर्म हो चुका है और इसका जो डिस्प्ले होगा वो एक पंचॉल डिस्प्ले पेनल होगा जिसका रेजिलेशन होगा 1080 by 2340 पि प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा और वहीं पर बात की जाए इसके प्रोसेसर के बारे में तो इसमां आपको Qualcomm Snapdragon 765G का SOC देखने को मिल सकता है विद 5G सपोर्ट के साथ लेकिन दोस्तो इसमां आपको MediaTek का चिपसेट भी मिल सकता है यहां पर ये कनफर्म नहीं है और इसमा 256GB जिसमां आपको dedicated HD card का slot भी मिल जाएगा और वहीं पर बात करते हैं इसके camera's के बारे में तो इसमां आपको back side में quad camera setup देखने को मिलेगा जिसका primary sensor होगा 108MP का जिसमां Sony का IMX686 का sensor यूज किया गया है और इसी के साथ आपको 16MP का ultra wedding lens 5MP का depth sensing sensor और 2MP का micro lens देखने को मिलेगा वहीं पर front side में आपको selfie के लिए 32MP का एक पंचोल selfie camera भी मिल जाएगा और अगर बात की जाए इसकी battery के बारे में तो इसमां आपको 5000MH की battery मिल जाएगी with part charging का support भी मिलेगा और out of the box आपको 30W का super part charger भी मिल जाएगा और दोस्तो इसमां आपको type C port 3.5mm audio jack and face unlock जैसे feature तो मिले गई तो चली दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसकी price और launchate के बारे में तो दोस्तो इसकी price होने वाल यह इंडिया के अंदर around 15-16,000 रुपीज जिहां दोस्तो only 15-16,000 रुपया की price में यह आपको इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है तो दोस्तो देखा जाए तो अगर यह smartphone इंडिया के अंदर 15-16,000 रुपया की price में launch होता है तो दोस्तो यह smartphone आपके लिए काफी ज़्यदा बढ़िया smartphone होने वाला है क्योंकि दोस्तो इसके अंदर आपको 108 megapixel का camera, Qualcomm Snapdragon 765G का SOC and 90 Attach का repress rate वाला display panel देखने को मिल दा है जो कि इतनी कम price में अभी तक किसी भी company न launch हो सकता है तो दोस्तो आपकी कहराय कमेंट बॉक्स में अपनी राज जरूर दीजेगा तो दोस्तो यह ती Redmi Note 9 Pro की pricing, launch rate और specs आई होब दोस्तो कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजे और चैनल अपर अभी तक नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा